Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो बस ये सुबह साढ़े दस का टाइम है और मेरा सारा काम <laughs> हो चुका है और मैं खाली बैठी थी तो मैंने सोचा आप लोगों से बात कर लेती हूँ। तो नया साल लग रहा है और नए साल में हमें क्या क्या संकल्प लेने इस बारे में मैं आज आपसे बात करूँगी। तो नए साल में सबसे पहले तो हमें संकल्प ये लेना है कि हमें स्वस्थ रहना है। जब तक हम स्वस्थ नहीं रहेंगे तो हम अपने घर को, परिवार को कैसे संभालेंगे? तो महिलाओं को तो सबसे पहले ही स्वस्थ रहने के लिए अपना जो चेकअप है वो कराते रहें, जिससे पता लगता रहे कि हमें कोई बीमारी तो नहीं है या हमारे स्वास्थ्य में क्या हो रहा है या अंदरूनी कोई ऐसा तो नहीं है जिससे हमें आगे परेशानी होगी। तो अपना चेकअप हमेशा कराती रहें। अच्छा, दूसरा संकल्प ये है कि जो भी आपका पिछले साल का कर्ज है उसे चुकाने का सोचें, चाहे छोटा सा भी कर्ज है तो उसे चुकाएँ ज़रूर। तो इस साल में ये संकल्प लें कि हमें कोई भी कर्ज नहीं करना है, कोई भी फिजूल खर्ची नहीं करनी है, हमें कुछ बचत करनी है और हमें जो पिछला कुछ भी हमने कर्ज ले रखा है या कोई भी हमारे ऊपर कर्ज है वो हमें चुकाना ही चुकाना है। तो ये संकल्प जरूर लें। तीसरा संकल्प लिए ये लें कि आप परिवार में सबसे बना के रखें, किसी का भी सोचे नहीं। आजकल ये मोबाइल की दुनिया हो गई है तो हम परिवार में संबंध कम बना पा रहे हैं, हम किसी के जाते नहीं हैं या आते नहीं हैं, तो हमारे क्या है कि अंदर ही अंदर बैठ के भी हम बीमार हो जाते हैं। मोबाइल ही मोबाइल से बीमारी का कारण भी एक मोबाइल हो गया है कि हम उसी में बैठे रहते हैं बस। तो जाइए अपने रिश्तेदारों में जाइए और किसी का भी मन में किसी से भी बैर भाव ना रखें, किसी से भी बैर भाव ना रखें, बस सब अच्छे हैं दुनिया में। अगर आप अच्छे हैं तो सब अच्छे हैं दुनिया में। तो किसी से भी बैर भाव ना रखें और सबसे आप मिलजुल कर रहें। आप ये नहीं सोचें कि मैं क्यों जाके मिलूं या मैं क्यों, ये तो आते नहीं है, मैं क्यों आऊं, या नहीं, ऐसा नहीं सोचें। आप भी जाएं, आप जाएंगे तो आपके भी कोई आएगा। तो इस तरह से आपके संबंध बने रहेंगे। फ़ोन की दुनिया को थोड़ा सा कम करिए, मोबाइल की दुनिया को, और सबसे मिलिए जुलिए। मिलने से, एक आमने सामने मिलने से क्या होता है कि बहुत फ़र्क पड़ता है और हमारा डिप्रेशन ख़त्म होता है। तो आप लोगों को जैसा मालूम है कि पिछले साल हम लोग बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर बुरा गुजरा और हम लोग सभी डिप्रेशन में रहे और रह भी रहे हैं। अभी तक भी हम डिप्रेशन से बाहर नहीं हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा भी मिल के आ जाते हैं किसी से, मैं जैसे मेरे पीहर ही जाके आ जाती हूँ तो मेरा काफ़ी डिप्रेशन दूर होता है। इसी तरह से शिप्रा अपने ऑफिस जाके आती है तो वहाँ से कुछ पॉजिटिविटी ही लाती है। ऐसा मतलब नहीं है कि थोड़ा सा उसका मन लगता है या उसको लोग समझाते हैं, दोस्त होते हैं और होते हैं, उनसे मिलना ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है कि हमारे जो है वो पॉजिटिविटी डालते हैं, हमारे जो दोस्त हैं, हमारे परिवार वाले हैं तो क्या है कि इससे हमारा डिप्रेशन कम होता है। तो अब कोशिश कर रहे हैं, मैं शिप्रा को भी बोल रही हूँ कि कोशिश करो डिप्रेशन से बाहर आने की और कुछ नया करो और सब पहनो ओढ़ो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जो तुम्हें अच्छा लगे वो करो। और हमें लोगों की बातों में ज़्यादा नहीं आना चाहिए। लोग कुछ भी कहें, लोग तो अच्छा करेंगे तो भी हमें बुरा कहेंगे, हम बुरा करेंगे तो भी बुरा कहेंगे, तो लोगों की बात में बिल्कुल नहीं आना है हमें। हमें अपने मन की करनी है और हमें अपने डिप्रेशन से बाहर आना है। हम जाके बाहर कमाई तो कर रहे हैं, अपने बच्चों के लिए करते हैं, या हम लोग यूट्यूब में आए हैं तो हम आ, कुछ करने आए, कुछ आप लोगों को सिखाने आए, कुछ हम अर्न करने आए हैं, ऐसे तो आए नहीं हैं। तो हम अपना जब अपने घर की रोटी हम खा रहे हैं तो लोगों की बातों को बिल्कुल भी नहीं गौर करें और इस साल ये <laughs> संकल्प लें कि लोगों की बातों में नहीं आना है, अपने मन का करना है। और मुझे कमेंट आया था कि मैं आंटी मैं भी यूट्यूब में आना चाहती हूँ और मैंने लुक छुप के चैनल बनाया, लेकिन लोग हंसते हैं और लोग कुछ कहते हैं, तो मैंने कमेंट में ही उसका जवाब दिया था, उनको उस कमेंट का जवाब दिया था कि लोग आपको रोटी डालने नहीं आएंगी, आपके घर की रोटी आप कमाएंगी या आपके हस्बैंड कमाएंगे तभी चलेगी, तो लोगों का नहीं सोचना है। और यूट्यूब में आते हैं तो हम किसी को कुछ सिखाते हैं, जैसे रेसिपी सिखाते हैं या कोई बचत के टिप्स सिखाते हैं या कोई चीज़ सिखाते हैं, कुछ सिखाते ही हैं हम। हम क्या कर रहे हैं, हम कोई ऐसा काम नहीं कर रहे हैं जिससे कि हमारी इज्जत जा रही है, हम तो आप लोगों को कुछ सिखा ही रहे हैं। तो उनसे मैंने यही कहा कि आप लोगों की परवाह ना करें और अपना काम लगन के साथ करें तो आप ज़्यादा आगे बढ़ेंगी। लोगों की परवाह ना करें और जो भी आपको काम करना है पूरी लगन से करें। अपने उस जो भी काम हम करते हैं उसमें अपना सौ प्रतिशत दें, तभी आप सफल भी होंगी। और लोगों की बातों में आएंगी तो आप दो दिन में बैठ जाएंगी। मुझे भी ऐसे कई कमेंट आ जाते हैं तो कई बार मैं भी डिप्रेशन में आ जाती हूँ, कुछ भी कह देते हैं लोग, तो ऐसा नहीं सोचना है क्योंकि हम तो ऐसा कोई काम कर नहीं रहे हैं जिससे कि लोगों को कोई परेशानी हो, हम तो लोगों को सिखा ही रहे हैं। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि लोगों की बातों में ना आए। इस साल ये संकल्प करें कि हमें तो अपना काम करना है, किसी की भी सुननी नहीं है। और अपने पसंद का पहनिए ओढ़िए और जो आपको अच्छा लगता है वो पहनिए, जो आपको अच्छा लगता है काम करना वो करिए, और लोगों की मत सुनिए। तो ये हो गया, आ, तीसरी बात हो गई।
चौथी बात यह है कि अपने लक्ष्य को पूरा करिए। जो भी आपने सोच रखा है कि इस साल मुझे ये करना है तो करना ही है, उसे छोड़ेंगे नहीं, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है हमें। हमें तो करना ही है, कोई भी काम है, आपको कुछ भी काम आपने शुरू किया है उसको अंत तक करना ही है, उसको छोड़ना नहीं है। यदि आप कोई व्यापार शुरू करते हैं, कोई काम शुरू करते हैं, कुछ भी शुरू करते हैं तो पूरी मेहनत के साथ, पूरी लगन के साथ करिए, आप जरूर सफल होंगे। तो ये जरूर करना है कि आपको छोड़ना नहीं है कोई भी काम, जो आपने शुरू कर दिया उसको छोड़ना नहीं है। आप मुझे ही देख लीजिए, ऐसा कई बार मेरे साथ ये हो रहा है कि कई वीडियोस चलती हैं, कई नहीं चलती हैं, कई एकदम चल जाती हैं, कई बिल्कुल भी नहीं चलती हैं। तो मैं हिम्मत नहीं हारती हूँ, मैं अपना रोज एक वीडियो दूंगी। हाँ जरूर ये है कि कभी बीमार हो जाती हूँ या तबीयत खराब हो जाती है या कोई काम हो जाता है तो नहीं दे पाती हूँ, लेकिन मैं अपनी वीडियो दूंगी और अपनी वीडियो पे मैं कोई ना कोई एक बात ऐसी सिखाऊंगी। आप देखना मेरी वीडियो में कि कहीं ना कहीं ऐसा कोई एक बात छुपी होती है जिससे आप लोग कुछ सीखते हैं। और मुझे कमेंट भी बहुत आते हैं ऐसे कि हम आपकी वीडियो से बहुत कुछ सीखते हैं। और मुझे 25 से 30 35 साल की लड़कियां तक देखती हैं, वो ही मेरी वीडियो ज़्यादा देखती हैं। तो वो बच्चियां मुझे आंटी कहती हैं और मेरे से कुछ सीखते हैं, तो मुझे तो वापस वीडियो बनाने की फिर इच्छा हो जाती है कि मैं अपने बच्चों के लिए कोई वीडियो बनाऊं। तो आप सभी लोग मेरे बच्चे हैं और मैं आप ही लोगों के लिए वीडियो बनाती हूँ और कुछ जो मैंने कुछ सीखा है, मेरा अनुभव है जीवन का जो, वो ही आप लोगों को सिखाती हूँ। तो सब लोगों के जो कमेंट आते हैं उनको फिर एक बार धन्यवाद करूंगी सभी लोगों को कि आप सब मेरी बच्चियां हैं और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स देती हैं और मेरी वीडियो देखती हैं और आप ही मेरा परिवार है और वीडियो देख के मुझे जो व्यू देती हैं उसी से मुझे पैसा मिलता है। तो अपने व्यूज़ देती रहें, <laughs> मेरी वीडियो देखती रहें। बीच में थोड़ा सा आपने कम कर दिया वीडियो देखना, तो वीडियोस देखें, हर वीडियो में आपको कुछ न कुछ सीखने को मिलेगा। तो ब्लॉग भी है, तो ब्लॉग भी ऐसा होता है कि ठंड है अभी और कुछ जाना आना जाना आना सबका लगा रहता है, तो मैं बीच बीच में अपना जो मोबाइल का कैमरा है वो ले लेके घूम नहीं सकती हूँ, इस कारण आपको मेरे ब्लॉग कम मिल रहे हैं। और ब्लॉग में यही है कि डेली रूटीन के काम होते हैं, वो ही जागृति का जाना आना है, वो ही शिप्रा का जाना आना है, वो ही सबका जाना आना लगा रहता है। तो इसमें कोई सीखने वाली बात आपको नहीं मिलती है। इस वजह से मैं या तो कोई आपको रेसिपी देती हूँ या फिर आपको कोई टिप्स देती हूँ। तो इस तरह से क्या है कि आपको कुछ सीखने को मिलता है। आप जो भी आप रेसिपी मांगते हैं वो देती हूँ। एक ने मुझे नाम याद नहीं है, अचार की रेसिपी मांगी है और कौन से अचार की मांगी है वो देखूँगी मैं कमेंट में और मैं ज़रूर दूँगी। और अचार एक ही तरीके से डलते हैं सारे अचार में ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप मसाले जो भी डालना चाहें, जैसे भी मसाले डालें, लेकिन उन मसालों को भून लें और तेल जब डालें तो तेल गरम करके और उसको ठंडा करके डालें अचार में। और जो है कांच का जार होना चाहिए, बिल्कुल साफ होना चाहिए, सूखा हुआ होना चाहिए। जिस चीज़ का अचार डालते हैं हम वो बिल्कुल सुखा के डालें उसको, उसमें पानी नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका अचार ख़राब हो जाएगा। और तेल ज़्यादा होना चाहिए, पूरा जो जार है आपका वो तेल से भरा होना चाहिए, तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। थोड़ी थोड़ी धूप लगाते रहिए अचार को। तो अचार मैं दूंगी आपको मूली, गाजर सभी चीज़ के मैं खुद डालती हूँ क्योंकि मुझे पसंद है, चटनियाँ पसंद है मुझे, अचार पसंद है मुझे। थाली में केवल एक चीज़ से खाना नहीं भाता है, मैं थाली में चाहती हूँ कि दो तीन चीज़ें हों। जैसे यदि आपने खाली दाल बनाई है या सब्जी बनाई है तो उसमें दो तीन चीज़ें साथ में होनी चाहिए, चाहे तो अचार हो, चाहे तो कोई नमकीन हो, चाहे तो कोई चटनियाँ हो। तो इस तरह से आप यदि एक सब्जी भी बनाती हैं तो आपकी थाली भर जाती है इन चीज़ों से। तो ये तो रही एक <laughs> रेसिपी की बात। संकल्प ये लेना है कि बस हमें सबसे बना के रखना है, किसी को बुरा नहीं बोलना है। सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया कि अपने स्वास्थ्य को ठीक रखना है। जब तक आप ठीक नहीं रहेंगी तो आप परिवार को नहीं संभाल पाएंगी और पूरे परिवार का ही हमें ध्यान रखना है। जैसे आप पत्नी हैं तो अपने पति का ध्यान रखें, एक माँ है तो अपने बच्चों का ध्यान रखें और जितने भी आपके रिश्तेदारी उन सब का ध्यान रखें। आपके परिवार में जो जो उन सब का ध्यान रखने का आपका कर्तव्य है। तो सभी का ध्यान रखें, सारे रिश्तों का ध्यान रखें, चाहे भाइयों से है, चाहे सास बहू का रिश्ता है, इन सभी रिश्तों को बनाए रखें। यदि आप किसी की बहू हैं तो आप पूरा ध्यान रखें कि आपको क्या क्या काम की आपकी जो है बनती है ड्यूटी, वो सब काम आप करें। और अगर सास हैं तो भी ऐसा ना सोचें कि बहू ही काम करती रहे, आप भी काम कर लीजिए तो कुछ उसको हेल्प हो जाएगी, बहू को, कुछ हमको हेल्प हो जाएगी। यदि आप बेटी हैं तो बेटी हैं तो अपनी माँ के लिए थोड़ा सा काम करें ऐसा जो आपकी मम्मी को हेल्प मिले। और अगर मम्मी हैं आप तो मम्मी तो करती ही है काम बच्चों के लिए। तो ये सारे जो आ, जो मैं आपको टिप्स दे रही उनका ध्यान रखें कि अपने परिवार का पूरा ध्यान रखें, अपने पारिवारिक संबंधों का ध्यान रखें, अपने हेल्थ का ध्यान रखें, अपने कर्ज अगर है आपके तो उसे चुकाएं और मिलते जुलते रहें जिससे आप डिप्रेशन से बाहर रहें। तो इस इस साल मैं तो यही संकल्प ले रही हूँ कि इस साल मैं डिप्रेशन से बाहर खुद भी निकलूंगी और शिप्रा को भी निकालूंगी। और काफ़ी कुछ डिप्रेशन से बाहर निकाल चुके हैं हम शिप्रा को और वो खुद भी बहुत स्ट्रांग है।
काफ़ी कुछ बाहर निकल रही है और इससे उसके ऑफ़िस में जो भी ऐसी, उसके साथ में भी एक दो ऐसी लेडीज़ हैं जिनके साथ शिप्रा जैसा हुआ है तो वो भी शिप्रा को देखकर डिप्रेशन से बाहर निकल रही हैं। तो कोशिश करिए कि खुद भी डिप्रेशन से बाहर निकले और दूसरों को भी डिप्रेशन से बाहर निकालें। तो ये संकल्प ज़रूर नए साल में लें। आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं फिर एक ब्लॉग के साथ। और आज मैं एक ब्लॉग भी बना रही हूँ, अभी बनाऊँगी मैं करेला की सब्ज़ी, तो वो ज़रूर देखिएगा ब्लॉग। इस ब्लॉग में, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो के साथ।